सुप्रभात बच्चों, आज के ऑनलाइन क्लासेस में मैं Anamika Pandey आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम Hindi विषय के अंतर्गत संज्ञा पढ़ेंगे। बच्चों, पिछली कक्षाओं में आपने संज्ञा के बारे में अवश्य ही पढ़ा होगा, उसी का विस्तार रूप आज हम पढ़ेंगे व समझेंगे। आइए हम सर्वप्रथम संज्ञा का शाब्दिक अर्थ जानते हैं। संज्ञा का शाब्दिक अर्थ होता है नाम या पहचान से। संपूर्ण विश्व में जितने भी व्यक्ति या वस्तुएं हैं उनका कोई न कोई नाम अवश्य ही होता है, अतः सभी का नाम संज्ञा है। आइए संज्ञा की परिभाषा समझते हैं। संज्ञा की परिभाषा: जो शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव का बोध कराते हैं उसे संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा भाववाचक संज्ञा और तीसरा जातिवाचक संज्ञा। कुछ विद्वान मानते हैं कि संज्ञा के कुल पांच भेद होते हैं, जिसमें जातिवाचक संज्ञा के दो उपभेद भी सम्मिलित हैं। तो जातिवाचक संज्ञा के दो उपभेद इस प्रकार हैं। पहला द्रव्यवाचक संज्ञा और दूसरा समूहवाचक संज्ञा। बच्चों, इसे तो आप नाम से ही समझ गए होंगे। द्रव्य अर्थात तरल वस्तु, समूह अर्थात बहुत सारे लोग या बहुत सी वस्तुएं। इस प्रकार संज्ञा के पांच भेद माने गए हैं। आइए संज्ञा के भेदों को विस्तार पूर्वक समझते हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा की परिभाषा: जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए इसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। पहला, वह कल ताजमहल देखने गया। इस वाक्य में ताजमहल एक विशेष स्मारक को दर्शाता है क्योंकि यह विश्व के सात अजूबों में से एक है। आइए दूसरा उदाहरण देखें। वह राजस्थान में रहता है। तो बच्चों, इस वाक्य में व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सी है? हाँ, बहुत अच्छे, राजस्थान एक विशेष स्थान है, अतः यह व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तीसरा उदाहरण देखते हैं। अकबर एक महान राजा था। यहाँ अकबर एक विशेष व्यक्ति है। विशेष व्यक्ति कैसे है? वह ऐसे कि यह वही शासक है जिनका राज्याभिषेक 1556 में पंजाब में हुआ था और भारत में उनका शासन 1556 से 1605 तक रहा और वे एक महान मुगल शासक थे। तो हुआ ना विशेष।
आइए भाववाचक संज्ञा की परिभाषा जानें। भाववाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों के गुण, दोष, धर्म, अवस्था और भाव आदि का बोध होता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, पहला, रमेश और सुरेश की आपस में दोस्ती है। इस वाक्य में दोस्ती शब्द से मित्रता के भाव का बोध हो रहा है, अतः यह भाववाचक संज्ञा है। आइए दूसरा उदाहरण देखें। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूँगा। क्या आपको पता है यह किसका नारा है? बहुत अच्छा, यह सुभाष चंद्र बोस जी का नारा है। इस वाक्य में आज़ादी शब्द से आज़ाद होने के भाव का बोध हो रहा है। तीसरा उदाहरण देखते हैं। मेरे दोस्त की लंबाई मेरे से अधिक है। हम लोग आपस में चर्चा करते हैं ना, वो मेरा दोस्त मेरे से बड़ा है, छोटा है। यहाँ वही लंबाई शब्द से लंबा होने के भाव का बोध हो रहा है। तो, तो आपने क्या सीखा? हमने सीखा कि भाववाचक संज्ञा का संबंध हमारे भावों से होता है, उनका कोई रूप या आकार नहीं होता है। यह केवल महसूस किए जाने वाले शब्द हैं। आइए जातिवाचक संज्ञा को जानें। जातिवाचक संज्ञा की परिभाषा। जिस संज्ञा शब्द से किसी संपूर्ण जाति का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए इसे उदाहरण के माध्यम से समझें। पहला, बच्चे खेल रहे हैं। दूसरा, चिड़िया उड़ रही है। तीसरा, सैनिक देश की रक्षा करते हैं। तो देखिए, पहला, बच्चे खेल रहे हैं। यहाँ बच्चे शब्द से तात्पर्य समस्त बच्चों से है, अर्थात यह जातिवाचक संज्ञा है। दूसरा, चिड़िया उड़ रही है। बच्चों, इस वाक्य में चिड़िया जातिवाचक संज्ञा है। यहाँ एक चिड़िया की बात नहीं हो रही, बल्कि संपूर्ण चिड़िया जाति का बोध हो रहा है। तीसरा उदाहरण को देखिए ध्यानपूर्वक। सैनिक देश की रक्षा करते हैं। बच्चों, बताइए जातिवाचक संज्ञा कौन सी है? सैनिक। बहुत अच्छा, यहाँ संपूर्ण सैनिक जाति का बोध हो रहा है, इसलिए यह जातिवाचक संज्ञा है। द्रव्यवाचक संज्ञा। आइए द्रव्यवाचक संज्ञा की परिभाषा जानें। जिस संज्ञा शब्द से किसी धातु, द्रव्य या पदार्थ का बोध हो उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए द्रव्यवाचक संज्ञा को उनके उदाहरण द्वारा समझें। पहला, मुझे पानी पीना है। यहाँ पानी शब्द शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा है। दूसरा, बाजार से सब्जी लेकर आओ। सब्जी द्रव्यवाचक संज्ञा। अब आप सोचेंगे कि सब्जी कैसे द्रव्यवाचक संज्ञा हुई? तो बच्चों, जिन वस्तुओं को गिना ना जाकर उसे मापा या तौला जाता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए तीसरा उदाहरण देखते हैं। मेरा मोबाइल मुझे वापस दो। यहाँ मोबाइल द्रव्यवाचक संज्ञा है। कैसे बताइए? यह द्रव्य पदार्थ तो नहीं, पर कैसे द्रव्यवाचक संज्ञा है? क्योंकि यह धातु से बनी होती है, इसलिए यह द्रव्यवाचक संज्ञा है। समूहवाचक संज्ञा। आइए समूहवाचक संज्ञा की परिभाषा जानते हैं। समूहवाचक संज्ञा जिस संज्ञा शब्द से एक ही जाति के व्यक्तियों या वस्तुओं के समूह का बोध होता है, उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। आइए इसे उदाहरण के माध्यम से समझें। पहला, मुझे एक दर्जन केले खरीदने हैं। यहाँ दर्जन से तात्पर्य बारह केले से है। दूसरा उदाहरण, मेरे परिवार में चार सदस्य हैं। यहाँ परिवार शब्द समूहवाचक संज्ञा है। क्यों? क्योंकि परिवार एक व्यक्ति से नहीं बनता, बल्कि ये समूह से बनता है। आइए तीसरा उदाहरण देखते हैं। मैंने जंगल में हिरणों का झुंड देखा। तो बच्चों बताइए, इस उदाहरण में समूहवाचक संज्ञा कौन सी है? हम्म, बहुत अच्छे। तो बच्चों आइए भाववाचक संज्ञा बनाने के नियम सीखते हैं। भाववाचक संज्ञा बनाने के नियम प्रायः क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और अव्यय शब्दों के अंत में पन, त्व, ता, ई आदि प्रत्ययों को लगाकर हम भाववाचक संज्ञा शब्दों का निर्माण कर सकते हैं। भाववाचक संज्ञा पांच प्रकार से बनाए जाते हैं। जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण से, क्रिया से और अव्यय से। तो आइए सर्वप्रथम हम क्रिया शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाते हैं। किसी भी क्रिया शब्द के साथ प्रत्यय लगाकर हम भाववाचक संज्ञा का निर्माण कर सकते हैं। आइए इसे इन उदाहरणों के माध्यम से सीखते हैं। क्रिया प्रत्यय भाववाचक संज्ञा। यहाँ पर पढ़ना एक क्रिया शब्द है जिसमें ई प्रत्यय लगा देने से भाववाचक संज्ञा का निर्माण किया जा सकता है। इसी क्रम में थकना आवट प्रत्यय थकावट, उड़ना आन प्रत्यय उड़ान, इस प्रकार से हम भाववाचक संज्ञा का निर्माण कर सकते हैं। जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाने के नियम। जातिवाचक संज्ञा यहाँ पर लड़का है। लड़का में पन प्रत्यय लगा देने से लड़कपन।
शत्रु, शत्रु में ता प्रत्यय लगा देने से शत्रुता। इसी प्रकार व्यक्ति में त्व प्रत्यय लगा देने से व्यक्तित्व। सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा। सर्वनाम शब्दों से में प्रत्यय लगा करके हम भाववाचक संज्ञा बना सकते हैं। सर्वनाम अपना एक सर्वनाम शब्द है। अपना शब्द में पन प्रत्यय लगा देने से अपनापन भाववाचक संज्ञा का निर्माण हो जाता है। अहम में कार कार प्रत्यय लगा देने से अहंकार, निज में त्व प्रत्यय लगा देने से निजत्व। विशेषण से भाववाचक संज्ञा। विशेषण शब्द में प्रत्यय लगा करके भी भाववाचक संज्ञा बनाया जाता है। विशेषण शब्द है चौड़ा। चौड़ा में ई प्रत्यय लगा देने से चौड़ाई, लघु में ता प्रत्यय लगा देने से लघुता और मीठा में आस प्रत्यय लगा, लगा देने से मिठास। इस प्रकार से हम भाववाचक संज्ञा का निर्माण कर सकते हैं। अव्ययों से भाववाचक संज्ञा। अव्यय में भी हम प्रत्यय शब्द लगा करके भाववाचक संज्ञा का निर्माण कर सकते हैं। समीप एक अव्यय शब्द है, इसमें ता प्रत्यय लगा देने से समीपता भाववाचक संज्ञा का निर्माण हो गया। आगे तेज, तेज में ई प्रत्यय लगा देने से तेजी, मना में ई प्रत्यय लगा देने से मनाही। इस प्रकार से अव्यय शब्दों से हम भाववाचक संज्ञा का निर्माण कर सकते हैं। आज के ऑनलाइन क्लासेस में हमने संज्ञा को विस्तार से पढ़ा तथा उनके भेदों को उदाहरण सहित समझा। साथ ही हमने भाववाचक संज्ञा बनाने के नियम भी सीखे। तो उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो बच्चों, इसका अभ्यास आप अपने Hindi व्याकरण पुस्तक में करेंगे। इसके प्रश्नोत्तर आपको कैंपस केयर में मिल जाएंगे। धन्यवाद।